दरन्वी शोग क्लिप्स में आपका स्वागत है यूट्यूब का एक एक लौता चैनल आपको हर चीज के बार में नॉलेच में लेए जब गुरु तेक भादुर साब की ना एक बहुत अनोखी परस्नालिटी है जी और जब उनको गुरुगद्दी सौपी गई तो उनको पूछा गया भी आप तो गुरु बन गए आपको कैसा लग रहा है तो कहते हैं कि गुरु साब ने ये शबद उचारा जो सिरी गुरु ग सुख सने अर भै नहीं जाके कंचन माटी माने ने निंद्यान उस्तत जाके लोब मोह अमाना हरक सोगते रहे नियारो ने मान अपमाना असा मनसा सगलते आगी जगते रहे निरासा काम क्रोध जे परसे नाहन तै घट ब्रम निवासा गुर किर्पा ए जन को कीनी तै ए बिंदसें जो पानी संग पानी थोड़ा सा मैं एक्स्प्लेयन करता हूأूँ वो कहते हैं कि इंसान को ना हमेशा शान्थ सुखा होना चाहिए इंसान के लिए मिटी और सोना एक समान होना चाहिए इंसान के लिए उसकी अगर कोई प्रशंसा कर रहा हो या उसकी कोई जो लिखी हुई बानी है उसमें बार बार नजर आता है और ये भी सिख गुरू साहिबान का बहुत बड़ा एक उनकी परसनालिटी का ये हिस्सा है और अगर हम हर एक गुरू की लाइफ में देखें अभी हम गुरू गोविन सिंग को भी देखेंगे जिनकी लाइफ बहुत अलग थी डिफरिंट थी लेकिन ये जो बात गुरू तेख बहादर साहब ने कही है न यही बात उनमें भी नजर आती थी तो इस शबद से उनकी परसनेलिटी हमको समझाती है गुरू तेख बहादर साहब की गुरू तेख बहादर गुरू गर्गर्दी पे थे और उनके जो सिख थे वो सारे हिंदुस्तान में फैले हुए थे तो एक टाइम पे गुरू साहब ने फैसला किया कि जो पूर्व की तरफ सिख हैं उनको वो मिले जाके तो निकले वहाँ से कानपूर लखनाओ इलाबाद गए पटना गए पटना में जब थे तो उनके घर में एक बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम रखा गया गोबंद राए अच्छा गुरू साहब अपनी यातरा पे थे तो माता गुजरी जी और इन्फिन्ट गुरू और वो पटना में रुख गए और गुरू साहब आगे गए वहाँ से बुद गया गए धाका गए जहां पे सिख होते थे तो साथ में उनके एक औरंगजेब का हिंदू जेनरल था जिसको जो गुरू साहब के बहुत क्लोज था और उसको ये असाइन्मेंट मिली गई थी कि काम गुरूप के बगावत को आपने जाके उसको ठीक करना है तो वहाँ पर गुरू साब गए और दो तीन साल उन्होंने उस टाइम वहाँ पर पिताए असाम में बिताए जब वह वापस आए तो उनको पंजाब से संदेश आने शुरू हो गए कि आप आईए यहां पर आपकी जरूरत है उन्होंने कुछ साल पहले पहाडों में एक बिलासपुर के राजा की विद्वा से एक गाउं खरीदा था जिसका नाम था माखोवाल तो वहाँ पर उन्होंने अपना डेरा बना लिया था गुरू तेक बहातर साब ने और माखोवाली बाद में जाके अनंतपु पर बना तो वह वापस माखोवाल चले गए पता लगा कि औरंगजेब के राज में फोर्सिबल कंवर्शन इसलाम की कंवर्शन शुरू हो गई थी उनके पास एक डेलिगेशन आई कश्मीर से तो उसकी अगवाई कर रहे थे पंडित की पाराम दत जिनका गुरू साब के प उन्होंने गुरू गोबिन सिंग जी को पढ़ाया भी था तो पंडित किर्पाराम दत उनके पास आए और उन्होंने दर्खवास्त की कि देखिए जो हाकिम है कश्मीर का इफ्तिकार खान उसने एलान कर दिया है कि इसलाम अपना लो नहीं तो जान से जाओगे तो हमने बह रीके से और अंगजेब को समझाइए कि हम मुसल्मान नहीं बनना चाते और हमें वो बख्ष दे तो कहते हैं कि उस टाइम पे एक डायलॉग हुआ जिसके बारे मैं थोड़ा सा आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए मैं शॉर्ट वर्जन बताता हूँ आपको तो ये जो मैं एकसव पढ़ रहा हूँ ये ब्रज भाशा की एक किताब है जिसका नाम है शेयीद विलास ये भाई मनी सिंग एक बहुत बड़े सिख्वे हैं गुरू गोबिल सिंग जी के उनके बारे में हम बात करेंगे उनके बारे में लिखी गई है कवी सेवा सिंग ने लिखी है तो इसमें जो डायलॉग होता है कश्मीरी पंड़तों में और गुर्तेग बहादर में उसका बियान में थोड़ा सा पढ़ूँगा रखी लाज दियो सवार सुदामा काज फिरत फिरत प्रब आए तुम्हारे ठाक पए हों तो दरबारे सेवा हरी इम आज गुजारी तुम कल जुग के क्रिशन मुरारी सो वो हिंदू माइथालोजी के एक्जामपल्स देखे के भी जैसे इंदर ने हाथियों के राजा गजराज को बचाया था जैसे क्रिशन ने दुरापदी को बचाया था हमें बहुत जरूरत है और बस आप ही हो हमारा ठिकाना हम आपके पास आए हैं तो कहते हैं कि गुरू साब बहुत सोच में आगए काफी दिर उन्हें ने सोचा और उन्हें कुछ उचा रहा बल छुट क्यो बंदन परे कचू नहोत उपाए कहो नानक अब ओट गर गजजू हो सहाए बहुत मुश्किल समा आगया है कुछ समझ नहीं आ रहा है किया किया सकता है जैसे तूने हाथियों के राजे को बचाया था सारे पंडितों का चेहरा उतर गया उनको तो लगा कि गुरू साब ने तो मना कर दिया कह रहे कि भगवान की हाथ में हैं तो बोले कि क्या करें हम तो कहते हैं कि 9 साल की उमर के गोबंदराय बोले अच्छा एक बात मै क्लारिफाइ करना चाहता हूँ कि यह जो दो तुके में पढ़ रहा हूँ ना यह गुरू गरंद साहिब में है और यह 9 गुरू साब के अंडर आती है कि 9 गुरू साब ने उचा रहा है लेकिन यह popular tradition हमको यह कहता है कि यह एक छोटा सा dialogue हुआ तो क्योंकि गुरू पहद्राय बोलते है बल होआ बंदन छुटे सब कि चहोत उपाई नानक सब कुछ तुमरे हाथ में तुम ही हो सहाए कि भरी सब चीज का इलाज है नानक सब कुछ तुमारे हाथ में ही है तुम ही सहाए और नानक कौन गुरू तेक बहादू क्योंकि वSO 9 नानक थे तो हम ऐस कहा पंडित किर्पाराम को चलो दिल्ली चलते हैं निकल पड़े दिल्ली के लिए रास्ते में पंजाब में उनको पकड़ लिया गया और कैदी बनाके उनको दिल्ली ले गए वहां पे कहते हैं कि बहुत लंबा डायलॉग शुरू हुआ गुरू साइब और अरंगजेब की ब अनोंने गुरू साब को कहा के आप इसलाम कबूल कर लो तो गुरू साब ने इंकार कर दिआ इंकार करने पहे जो इंके सबसे प्यारे सिक्थ थे भाई सती दास, भाई मती दास, भाई दयाला एक को उबल दी देग में उबाल के मार दिया दूसरे को रुई में लपेट के रुई को आग लगा दी तीसरे को आरे के साथ चीर दिया कि शायद इसके साथ इन पे कुछ असर हो पर गुरू साब ने एक ना सुनी तो ये भी एक कहानी बनी हुई है कि गुरू साब ने कहा कि हाँ उन्हें कहा कि अगर अगर इतने बड़े पीर पैगंबर हो तो कुछ करामात दिखाओ तो गुरू साब कहते कि देखिए गुरू नारक साब का ये पंत है इसमें करामात जैसी चीज़ का कोई स्थान नहीं है तो करामात तो मैं आपको नहीं दिखा सकता हूँ कहां नहीं दिखानी पड़ेगी कहते है अच्छा ठीक है मैं ना इस कागस पे एक मंत्र लिखता हूँ और ये मैं अपने गले में पहन लूँगा और ये इतना ताकतवर है कोई तलवार मुझे कुछ नहीं कर सकती तो मैं ठीक है आजमाते हैं तो आया दिन दिल्ली का चान्नी चौक सेंटर अफ दे सिटी वहां पे गुरू ते एक बहादर साब बैठे हैं जलाद बुलाया जाता है वो अपनी तलवार चलाता है और गुरू साब का सिर तन से अलग कर देता है और जब वो कागिस देखते हैं उस पे लिखा होता है सी सिदिया पर सिरर ना दिया अब मैं गुरू गोबिन सिंग जी की एक रचना आपको छोटी सी पढ़के सुनाता हूँ जो उनकी अपनी आटो बायागरिफी बिचितर नाटक में दर्ज है जाया करीन किन हूँ आन तेख बहादर के चलत भयो जगत को सोख है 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 सब जग भयो जै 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 सर लोग तो इसमें वो अपने पिता जी की शहादत का वर्णार्ण कर रहे हैं और कहते हैं सिख तो पह पहनते नहीं पहनते हैं ना वो माथे पे तिलक लगाते हैं बट दो पॉइंट इस कि जो जन्हेंव पैंता है और माथे पे तिलक लगाता है उसको पूरा हक होना चाहिए और इसके लिए उन्होंने जाके अपना शरीरत्याग दिया और कहते हैं ठीक कर फोर दिली सिर कि दिली के राजे दिली के राजा रूपी जो घड़ा है उस पे अपने आप को उन्होंने फोड़ दिया इस सिधान्त को पका करने के लिए उसी सिधान्त जिसकी हम दो मिनिट पहले बात कर रहे थे सो ये ऐसे अंत हुआ गुरु तेक बहादर साब का मतलब कि अपनी जो मेरी बिलीफ है मेरी कॉंशन्स है उसको मैं नहीं त्यागने को तियार सरीर बेशक मेरा तुम ले लो तो ये एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट था सिक हिस्ट्री में उसको ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड कियें इस चैनल पर चैनल को एक्स्प्लोर करो देखते जाओ और सीखते जाओ